अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? आज मैं मज़ेदार से Chapli kabab बनाऊंगी आलू और चिकन से। तो आप देखिए कैसे मज़ेदार से ये कबाब बनते हैं, कैसे Chapli kabab तैयार होते हैं। तो देखिए मैंने चॉपर में जो है एक अदद बड़े साइज़ का आलू काटा था, वो मैंने डाल दिया, और एक मैंने प्याज लिया था बड़े साइज़ का, वो मैंने डाल दिया। आलू और प्याज की क्वांटिटी आपने सेम रखनी है, ठीक है जी। इसको देखिए मैं बारीक चॉप कर लूँगी। ये देखिए ज़रा इतना बारीक चॉप हो गया और बहुत ज़बरदस्त से हो गया है। बस हम इतना सा इसको चॉप करेंगे, इट्स इनफ। फिर इसके बाद जो है मुझे तो ये देखिए ज़बरदस्त हो गया है। इसमें से मैंने आलू और प्याज का पानी निकाल दिया है। आपने आलू और प्याज, ये देखिए जी ये पानी निकल गया है, ये पानी इसमें से बच गया। इस पानी को हम वेस्ट कर देंगे, ज़ाया कर देंगे, ये हमें नहीं चाहिए। आपने इसमें से आलू और प्याज में से पानी अच्छी तरह से निकालना है, अदरवाइज़ आपके Chapli kabab बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। अब देखिए जी मेरे पास जो है वो चिकन कीमा था, तो मैंने तकरीबन एक पाव से ज़्यादा इसको लिया है, एक पाव से ज़्यादा है और हाफ़ के जी से थोड़ा सा कम है ये। तो ये मैं सारा इसमें ऐड कर दूँगी और फिर हम इन ती-, तीनों चीज़ों को मिक्स करेंगे। मैंने आपको एक चीज़ बताई कि इसमें बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए, ना आलू का, ना प्याज का और ना ही कीमे में। आप कीमा इस्तेमाल करें, चिकन करें, जो भी आप यूज़ करेंगे आपने उसका पानी अच्छी तरह से ड्राई कर लेना है, ठीक है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे, स्पाइसेस डालते हैं। देखिए जी नमक लिया हस्ब ज़रूरत, जितना आपको मतलब पसंद है, लाइट तेज़ जैसे भी आप खाना पसंद करते हैं। फिर हमारे पास है धनिया पाउडर, वो डाल दिया है मैंने। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास ये देखिए जी काली मिर्च है। बस ज़रा से मसाले इसमें जाएंगे, रेगुलर मसाले ऐड होंगे और ये बड़ा ज़बरदस्त बनेगा। ये हमारे पास ज़ीरा पाउडर है, भुना कुटा हुआ ज़ीरा है, ये मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद देखिए जी ये हमारे पास रेड चिली, सुरख मिर्च, ये मैंने डाल दी है और अदरक लहसुन का पेस्ट ये मैंने इस, इसमें ऐड कर दिया। इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से इसको हमने मिक्स करना है। ये हमारे बड़े ज़बरदस्त से जो है वो Chapli kabab तैयार होंगे। धनिया मुझे बहुत पसंद है, धनिया मैंने डाल दिया है थोड़ा ज़्यादा, आप अपने हिसाब से हस्ब ज़रूरत इसमें धनिया ऐड करें। ये बहुत टेस्टी बनते हैं, बहुत मज़े के बनते हैं। आप चाहे तो आप इसको बर्गर में यूज़ करें, आप चाहे इसको शवारमा में, रोल में, जिसमें भी पराठे में यूज़ करें, तो ये बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। बच्चों को lunch box के लिए दें तो ये ज़बरदस्त से हमारे Chapli kabab हैं, ठीक है। ये देखें आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है, तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसके Chapli kabab तैयार करेंगे। मैं नॉर्मल साइज़ के रखूँगी, आप चाहे बड़े रखें या इससे छोटे रखें या इसको कोई भी शेप दे दें, ये बहुत मज़े के बनेंगे। ये देखिए मैंने जो आम जो कबाब का साइज़ होता है मैंने वो साइज़ लिया है, उस साइज़ के मैंने इस बना लिए हैं, आप अपनी मर्ज़ी से बनाएं। ये तमाम हमारे जो है वो Chapli kabab तैयार हो चुके हैं।
इन तमाम को बस तैयार करने के बाद हमने इसको फ्राई कर लेना है। फ्राई करेंगे। देखिए जी, मैंने इसमें ऑयल डाली है, हम इसको शैलो फ्राई करेंगे। ये देखिए, और ऑयल आपने बहुत ही मतलब ना तेज़ गर्म होगा और ना ही बहुत हल्का सा मतलब थोड़ा सा ऑयल गर्म होने के बाद हम इसको पकाएंगे और 10 से 12 मिनट तक हम इसको जो है वो फ्राई करेंगे। ठीक है, हमने इसकी दोनों साइड अच्छी तरह से बनानी है, अच्छी तरह से इसको पकाना है क्योंकि इसमें हमारे पास आलू भी है और चिकन वगैरह तमाम चीज़ें अच्छी तरह से जो है वो
अच्छी तरह से जो है वो पक जानी चाहिए। ठीक है जी। तो आपने इसको वन साइड होने के बाद दूसरी तरफ करना है और आपने दो तीन दफ़ा इसकी साइड चेंज करनी है ताकि दोनों साइड से अंदर तक पक जाए। बस ये हमारे पास Chapli kabab देखिए जी, ज़बरदस्त से बहुत मज़ेदार, बहुत डिलीशियस, बहुत ही लजीज है, तैयार हो गए हैं। तो आप भी इसको खाएं। इसके लिए आप जो भी केचप, चटनी, दही की जिसके साथ भी आप खाना चाहें इंजॉय करें। ये थी हमारी वीडियो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।